2025 में कई फिल्में रिलीज होने वाली हैं, जिनमें बॉलीवुड, हॉलीवुड और साउथ की फिल्मों का ढेर होगा। लेकिन कौन शुरुआत करेगा, इस पर फैंस की नजरें बनी हुई हैं। इसमें उनतालीस वर्षीय रामचरण की 10 जनवरी 2025 को रिलीज होने जा रही गेम चेंजर की चर्चा भी जोरों से हो रही है। लेकिन पोंगल के मौके पर इस मचवेटेड फिल्म से टकरानी तिरपन वर्षीय एक्टर Ajit Kumar की Vidaamuyarchi 14 जनवरी को रिलीज होने वाली है, जिसकी पहली झलक teaser में देखने को मिली है। वहीं फैंस फिल्म की तुलना हॉलीवुड से करते हुए नजर आ रहे हैं। 28 नवंबर को देर रात Vidaamuyarchi का एक्शन पैक्ड teaser रिलीज किया गया, जिसमें स्टोरी को छिपाकर रखते हुए कैरेक्टर की झलक दिखाई गई है। वहीं ऐलान किया गया कि पोंगल 2025 में तमिल फिल्म सिनेमाघरों में दस्तक देगा, जो कि 14 जनवरी को है। हालांकि फिल्म 10 जनवरी या 16 जनवरी को वीकेंड पर रिलीज होने का अनुमान है। एक मिनट 48 सेकंड के teaser में Ajit Kumar को उनके को स्टार अर्जुन सरजा और रेजिना कसांद्रा के साथ देखा जा सकता है, जिसे देखकर लगता है कि वह एक मिशन पर हैं और अजेरबैजान में सच की तलाश में नजर आ रहे हैं। एक्ट्रेस Trisha और आरव की भी teaser में झलक देखने को मिलती है। यह teaser देखने के बाद Ajit Kumar के फैंस काफी एक्साइटेड नजर आ रहे हैं। लाइका प्रोडक्शंस में विदामुयार्ची पोंगल 2025 के लिए सिनेमाघरों में आने के लिए तैयार है, जिसमें Ajit Kumar, Trisha और अर्जुन सरजा मुख्य भूमिकाएं निभाते हुए नजर आएंगे। रेजिना कैसंड्रा, आरव, निखिल नायर, दशरथी और गणेश सपोर्टिंग रोल में दिखेंगे। सिनेमेटोग्राफर ओम प्रकाश, संपादक एन बी श्रीकांत और संगीतकार अनिरुद्ध रविचंदर टेक्नीशियन टीम का हिस्सा हैं।